This is Riya Sharma and welcome to Azilite Institute. आज के हमारी इस वीडियो में हम कवर करेंगे सर्वनाम और विशेषण को, ठीक है। सो सबसे पहले बात करते हैं सर्वनाम की। तो सर्वनाम जो है दो शब्दों से मिलकर के बना है, सर्व और नाम, और इसका अर्थ बनता है सबका नाम, यानी कि सभी संज्ञाओं के स्थान पर जो प्रयुक्त होते हैं, यानी कि जो शब्द संज्ञाओं के स्थान पर प्रयुक्त होते हैं उन सभी शब्दों को सर्वनाम कहते हैं, ठीक है। यानी कि आपने पहले भी डेफिनेशन सुनी होगी कि संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। तो सभी संज्ञाओं के स्थान पर जो प्रयुक्त होते हैं उनको सर्वनाम कहते हैं। ये इसकी दूसरी डेफिनेशन आप समझ सकते हैं। ओके, बेसिकली हम सर्वनाम वर्ड्स का यूज़ क्यों करते हैं, उदाहरण देखिए आप। सबसे पहले मैं, तुम, हम, वे, आप आदि, ठीक है। तो जब भी हमने कोई बड़ा सा पैराग्राफ लिखना होता है और किसी एक ही व्यक्ति का जिक्र बार बार होता है, तो ताकि उसके नाम की रिपीटेशन बार बार ना हो, उस रिपीटेशन से बचने के लिए हम उसको शॉर्ट फॉर्म दे देते हैं। जैसे कि अपने आप के लिए हम पहली बार अपना नाम बता देंगे और दूसरी बार में मैं का प्रयोग कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से एक ही नाम की बार बार रिपीटेशन ना हो, उससे बचने के लिए सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया जाता है। अब बात करें इसकी तीसरी डेफिनेशन की, तो ये शब्द किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा प्रयुक्त ना होकर के सबके द्वारा प्रयुक्त होते हैं, ठीक है। यानी कि सभी इसका यूज़ कर सकते हैं जो वर्ड सर्वनाम में आ चुके हैं। जैसे कि अगर मैंने संबोधन अपने लिए करना हो तो मैं अपने लिए मैं का प्रयोग करूँगी, तो वैसे ही किसी और दुनिया में किसी ने भी अपने आप का संबोधन दूसरी बार करना होगा तो वो अपने लिए मैं का इस्तेमाल कर सकता है। तुम का प्रयोग हम सामने वाले के लिए कर सकते हैं, ठीक है, पूरी वर्ल्ड में। ऐसा नहीं है कि किसी व्यक्ति विशेष के पास ही अधिकार है, इसीलिए इनको जो है वो सर्वनाम कहा जाता है। तो सर्वनाम इसको क्यों कहा जाता है, इसके अर्थ के हिसाब से हमने देख लिया। ओके, अब बात करते हैं हमारे पास में सर्वनाम के भेद कितने हैं। तो सर्वनाम के छह भेद हैं। सबसे पहला है पुरुषवाचक सर्वनाम, दूसरा है निश्चयवाचक सर्वनाम, तीसरा है अनिश्चयवाचक सर्वनाम, चौथा है संबंधवाचक सर्वनाम, पांचवा है प्रश्नवाचक सर्वनाम और छठा है निजवाचक सर्वनाम। अब एक एक करके हम इन सभी सर्वनामों को जो है वो समझेंगे। सबसे पहले बात करें पुरुषवाचक सर्वनाम की, ठीक है। तो पुरुषवाचक सर्वनाम यानी कि पुरुषों के लिए यूज होगा, यानी कि मानव जाति के लिए यूज होगा, जिसमें कि हमारे पास में उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष, तीन प्रकार के जो है वो सर्वनाम होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले उत्तम पुरुष में अपनी गणना की जाती है, यानी कि मैं और मेरे से रिलेटेड जितने भी सर्वनाम बनेंगे वो सारे के सारे आते हैं उत्तम पुरुष में। ओके, मध्यम पुरुष में सामने वाले के लिए इस्तेमाल होता है, यानी कि सामने हमारे कौन होगा, तुम, तू, ठीक है, तुमने, तुझे, तूने, तुम्हें, तुमको, तुमसे, आपने, आपको। आप या तुम का इस्तेमाल हम अपने सामने खड़े इंसान के लिए यूज़ करते हैं, तो उसके लिए हमारे पास में तुम या आप का इस्तेमाल होता है मध्यम पुरुष में। और अन्य पुरुष में आ जाते हैं वो लोग जो कि हमारे सामने नहीं है लेकिन हमारे बीच में उनके बारे में बातचीत चल रही है, यानी कि जैसे वह, यह, वे, ये, इन, उन, उनको, उनसे, इन्हें, उन्हें, इससे, उसको। इस तरीके से हमारे पास में पुरुषवाचक सर्वनाम में अपने आप से लेकर के आ, सामने वाला और सामने वाले से लेकर के अन्य जिसके बारे में चर्चा चल रही है, इस प्रकार से तीन प्रकार के पुरुषवाचक सर्वनाम कहे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास में निश्चयवाचक सर्वनाम। तो ये हमें निश्चय करवाता है कि कोई वस्तु निकट है या दूर है। जैसे कि अगर हम यह इस्तेमाल करेंगे तो यानी कि पुस्तक या जिस भी चीज़ के बारे में हम बात कर रहे हैं वो नज़दीक है। अगर हम वे करेंगे इस्तेमाल तो इसका मतलब कि वो दूर है, ठीक है। तो इससे हमें निश्चय होता है कि वस्तुएँ या जिसके बारे में भी हम चर्चा कर रहे हैं वो नज़दीक है या दूर, ठीक है। जो सर्वनाम निकट या दूर के व्यक्तियों या वस्तुओं का निश्चयात्मक संकेत या बोध करवाएं उनको बोलते हैं निश्चय निश्चयवाचक सर्वनाम। अब तीसरा है हमारे पास में अनिश्चयवाचक सर्वनाम। जिन शब्दों से हमें निश्चित वस्तु का बोध नहीं होता, ठीक है, जिन शब्दों से हमें निश्चित वस्तु का बोध नहीं होता है और सर्वनाम है, उनको हम अनिश्चयवाचक सर्वनाम की श्रेणी में रखते हैं। जैसे कि कोई कुछ, यानी कि कोई आ गया तो क्या करोगे, उसने कुछ खा नहीं लिया, उसने कुछ नहीं लिया। इस तरीके से हमने एग्जाम्पल्स कर ली, ठीक है। इससे हमें समझ में नहीं आ रहा है कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, किसी के भी बारे में बात कर रहे हैं रैंडम, वो अनिश्चयवाचक सर्वनाम में आएंगे। नेक्स्ट चौथा संबंधवाचक सर्वनाम, ठीक है। तो जो सर्वनाम किसी दूसरे सर्वनाम से संबंध स्थापित करें, जैसे कि जैसा करोगे वैसा भरोगे, तो जैसा जो है वो वैसे के साथ में जो है वो संबंध स्थापित कर रहा है, ठीक है। वैसे ही जो और सो, यानी कि जो आया है सो जाएगा, ठीक है। और इस तरीके से जो सर्वनाम दूसरे सर्वनाम के साथ में संबंध स्थापित करे उसको हम संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास में प्रश्नवाचक सर्वनाम। तो ऐसे सर्वनाम जिनका इस्तेमाल प्रश्न करने के लिए किया जाए उनको बोलते हैं प्रश्नवाचक सर्वनाम। जैसे कि कौन आया था, वह क्या कह रहा था, दूध में क्या गिर पड़ा, ठीक है। इस तरीके से कौन, क्या, कैसे, कुछ, ठीक है, कुछ नहीं, आई I mean mean, कौन, क्या, कैसे, इस तरीके से जितने भी वर्ड्स होंगे जो हमारे पास में प्रश्न करेंगे उनको हम प्रश्नवाचक सर्वनाम में रखते हैं। देन आता है हमारे पास में निजवाचक सर्वनाम। तो निज का मतलब होता है अपने आप के लिए, ठीक है, यानी कि निज का मतलब होता है निजता के लिए हम जब यूज़ करें तो किसी सर्वनाम का इस्तेमाल हम अपने आप के लिए करेंगे, स्वयं के लिए करेंगे, तो उनको निजवाचक सर्वनाम की श्रेणी में रखा जाता है। इसका सीधा साधा उदाहरण है जैसे कि मैं अपने आप ही काम कर लूँगा, ठीक है, ओके। तो अपने आप, स्वयं, ठीक है, ये सारे वर्ड्स जो है वो किसके लिए, किस में आते हैं, निजवाचक सर्वनाम में आते हैं।
अब करते हैं कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को जो कि हमारे पेपर्स में आ चुके हैं सर्वनाम से रिलेटेड, देन मूव करेंगे विशेषण पर। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्दों को क्या कहते हैं? ये बड़ी आम सी डेफिनेशन है जिसको कि हमने शुरू से ही अपनी कक्षाओं से किया है, ठीक है। तो संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। Option number A is correct here. Next question है, निम्नलिखित वाक्यों में से किस वाक्य में सर्वनाम का अशुद्ध प्रयोग हुआ है? अ, सबसे पहले सेंटेंसेस देख लेते हैं। तो सबसे पहली ऑप्शन है, वह स्वयं यहाँ नहीं आना चाहती, ठीक है। दूसरी है, आपके आग्रह पर मैं दिल्ली जा सकता हूँ। तीसरा है, मैं तेरे को एक घड़ी दूंगा। चौथा है, मुझे इस बैठक की सूचना नहीं थी, ठीक है। तो बाकी सारे सेंटेंस की फॉर्मेशन सही हुई है, लेकिन जो थर्ड नंबर पर मैं तेरे को एक घड़ी दूंगा, ये ग्रामेटिकली जो है वो सही नहीं है। इसमें मैं तुझे एक घड़ी दूंगा, तुझे वर्ड इस्तेमाल करते तो वो सही सर्वनाम होता। यहाँ पे थर्ड ऑप्शन जो है वो गलत है, यानी कि सही है, उसमें सर्वनाम का अशुद्ध प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुझे किसी, अ, किस प्रकार का सर्वनाम है, ठीक है। मुझे, यस, तो हमने अभी अभी किया था, जो हमारे पास में पुरुषवाचक सर्वनाम है उसके तीन प्रकार होते हैं, जिसमें से सबसे पहले आता है उत्तम पुरुष। और अपने आप के लिए जितने भी सर्वनाम वर्ड्स का हम यूज़ करते हैं वो उत्तम पुरुष की श्रेणी में आते हैं। तो मुझे जो है वो अपने आप के लिए इस्तेमाल हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा कि उत्तम पुरुष सर्वनाम का जो है वो, अ, उदाहरण है, उत्तम पुरुष प्र-, अ, पुरुषवाचक सर्वनाम का। नेक्स्ट सर्वनाम के कितने प्रकार हैं, तो अभी अभी हमने किया कि इसके छह प्रकार हैं, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास में निश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है, ठीक है। ऑप्शन है हमारे पास में क्या, कौन, कुछ और यह, ठीक है। तो क्या और कौन तो हमारे पास में आ जाएंगे प्रश्नवाचक सर्वनाम, ओके। और कुछ जो है वो अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, यह हमारे पास में निश्चयवाचक सर्वनाम है, तो option number D is going to be correct here. Next है हमारे पास में इनमें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है। ऑप्शंस हैं कौन, कोई, जो, वह, ठीक है। तो इनमें हमारे पास में कोई वर्ड जो है वो हमारे पास में अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। कौन प्रश्नवाचक है, जो जो है वो संबंधवाचक है, वह जो है वो हमारे पास में निश्चयवाचक है। यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वो है option number C. Next question है हमारे पास में, यह घोड़ा अच्छा है, इस वाक्य में यह क्या है, ठीक है। तो यह जो है वो सीधी सी बात है कि सर्वनाम के रूप में यूज हुआ, तो हमारे पास में क्या है, सर्वनाम है। नेक्स्ट है संबंधवाचक सर्वनाम बताएं, ओके। तो ऑप्शंस है कोई, कौन, वह, जो। हमने अभी भी किया था कि जो करे, जो जैसा करेगा वो वैसा भरेगा, तो जो वर्ड जो है वो यहाँ पर संबंध स्थापित कर रहा है नेक्स्ट सर्वनाम से, तो जो वर्ड जो है वो हमारे पास में संबंधवाचक सर्वनाम है। अब चलते हैं विशेषण पर, ठीक है। तो विशेषण का अर्थ क्या होता है सबसे पहले, ठीक है, संज्ञा या सर्वनाम की जो विशेषता को प्रकट करने वाले शब्द होते हैं उनको हम विशेषण बोलते हैं, सबसे पहली बात। और विशेषण से ही मिलती जुलती एक टर्म है विशेष्य, जो कि विशेषण से ही जुड़ी है। तो विशेष्य होता है जिसके बारे में विशेषता बताई जाती है, ठीक है।
एग्जाम्पल है जैसे कि हरी घड़ी मेरी है, ठीक है। तो हरी, हरा उसका रंग है, ये उसकी विशेषता है, तो वो क्या हो गया हमारे पास में विशेषण। और किसके बारे में बात चल रही है ये? घड़ी के बारे में, तो घड़ी हमारे पास में विशेष्य हो गया। तो सीधा सा संबंध है कि जो विशेषता होती है उसको हम विशेषण बोलते हैं, ठीक है, और जो जिसकी विशेषता बताई जाती है उसको विशेष्य कहा जाता है। अब चलते हैं इसके भेदों की तरफ। तो चार इसके भेद होते हैं, सार्वनामिक विशेषण, गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिमाण बोधक विशेषण। सबसे पहले आता है हमारे पास में सार्वनामिक विशेषण। तो जब किसी विशेषण के रूप में प्रयुक्त होने वाला जो कोई सर्वनाम होता है तो उसको हम सार्वनामिक विशेषण की श्रेणी में रखते हैं, ठीक है। यानी कि कोई ऐसा विशेषण शब्द होगा जिसका यूज जो है वो, जो कि सर्वनाम होगा लेकिन यूज उसका विशेषण के रूप में हुआ है, तो उसको हम सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। एग्जाम्पल से आपको समझ में आएगा, जैसे कि ऐसा आदमी नहीं देखा, ठीक है। तो ऐसा आदमी नहीं देखा वो हम विशेषण के रूप में यूज़ कर रहे हैं कि हम पर्टिकुलरली उस इंसान के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा इसमें क्या है हमारे पास में सार्वनामिक विशेषण। नेक्स्ट है कैसा घर चाहिए, यानी कि उसके गुणों के बारे में बात चल रही है, फीचर्स के बारे में बात चल रही है कि आपको किस प्रकार का घर चाहिए, तो कैसा इसमें क्या आ रहा है, सार्वनामिक विशेषण। नेक्स्ट है जैसा देश वैसा भेष, ठीक है। तो इसमें जैसा देश, एक पर्टिकुलर देश के बारे में बात चल रही है कि जिस तरीके का देश होगा वैसा ही वहाँ का क्या होगा, भेष होगा, ठीक है। तो इसमें जैसा वर्ड जो है वो हमारे पास में क्या है, सार्वनामिक विशेषण है। नेक्स्ट है गुणवाचक विशेषण। तो जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम के गुण धर्म स्वभाव का बोध कराते हैं उनको गुणवाचक विशेषण कहते हैं या सर्वनाम कहते हैं, ठीक है। गुणवाचक विशेषण कहते हैं, इन्होंने गलत कर दिया है। नेक्स्ट है हमारे पास में इसके जो भेद हैं, जैसे कि काल का बोध करवाए, ठीक है, काल का बोध करवाए, उसमें ऑप्शंस है हमारे पास में जैसे नया, पुराना, ताज़ा, मौसमी, प्राचीन, ये सारे के सारे वर्ड्स जो है वो हमें काल का बोध करवा रहे हैं। तो ऐसे शब्द जो काल के बारे में बोध करवाते हैं, उसकी विशेषता बताते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, काल बोधक गुणवाचक विशेषण। नेक्स्ट है हमारे पास में रंग बोधक, जिससे कि हमें किसी के रंग का पता चले। तो रंग तो कोई भी हो सकता है, जैसे लाल, पीला, नीला, काला, बैंगनी, हरा, ठीक है, गुलाबी। दशा बोधक यानी कि मोटा, पतला, युवा, वृद्ध, गीला, सूखा, ठीक है, लंबा। गुणबोधक यानी कि अच्छा, भला, बुरा, कपटी, झूठा, सच्चा, पापी, न्यायी, सीधा, सरल, ठीक है। इस तरीके से जितने भी वर्ड्स होंगे जो उसके गुणों के बारे में बताएंगे। आकार बोधक जैसे कि गोल, चौकोर, तिकोना, लंबा, चौड़ा, नुकीला, सुडोल, पतला, मोटा, ठीक है। तो इस तरीके से जो आकार के बारे में बताएंगे, तो ये सारे के सारे शब्द जो है हमारे पास में गुणों, गुण, धर्म और स्वभाव का बोध करवा रहे हैं, ठीक है, संज्ञा और सर्वनाम के, तो उनको हम गुणवाचक विशेषण की श्रेणी में रखते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास में संख्यावाचक विशेषण।
तो जिन शब्दों से हमारे पास में संज्ञा या सर्वनाम की संख्या का बोध होता है, ठीक है, उनको हम संख्यावाचक विशेषण की श्रेणी में रखते हैं। इसके दो भेद हैं। सबसे पहला है निश्चित संख्यावाचक, जिसमें कि निश्चित दिया गया होगा कि दस लड़के, बीस आदमी, पचास रुपए, यानी कि एग्जैक्ट नंबर्स बताए होंगे तो उनको हम रखेंगे निश्चित संख्यावाचक विशेषण की श्रेणी में। अनिश्चित वाचक जो हमारे पास में संख्यावाचक विशेषण होते हैं उसमें क्या होता है कि जैसे कि कुछ, कई, सब कुछ, ठीक है, तो इसमें हमारे पास में प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं है कि उनका नंबर कितना है, ठीक है, तो उनको हम अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण की श्रेणी में रखते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास में लास्ट परिमाण बोधक विशेषण, ठीक है, तो जिससे हमें किसी चीज़ की क्वांटिटी का पता चलेगा, यानी कि संज्ञा या सर्वनाम के परिमाण का बोध होगा, उसके साथ में मापक के रूप में कोई टर्म यूज होगी, जैसे कि दस किलो, तो ठीक है, किलो इसमें जो है वो हमारे पास में परिमाण का बोध करवा रहा है, ठीक है, पाँच क्विंटल, ठीक है, दो किलोमीटर, चार किलोमीटर, बहुत घी, थोड़ा दूध, ठीक है, ये हमारे पास में निश्चित और अनिश्चित की फॉर्म में आ सकते हैं। जैसे कि एग्जैक्ट अगर हमें इन्फॉर्मेशन दी है, नंबर्स दिए दे रखे हैं, तो वो निश्चित परिमाण बोधक में आ जाएंगे और अनिश्चित परिमाण बोधक में आ जाएंगे, जैसे कि बहुत घी थोड़ा दूध, ठीक है, तो परिमाण बोधक में हमारे पास में क्वांटिटी का पता चलेगा, ठीक है, ओके। सो इस तरीके से हमारे पास में विशेषण का चैप्टर भी खत्म होता है। तो अब हम क्वेश्चंस करते हैं जो कि प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं। जैसे कि पहला क्वेश्चन है, इनमें से गुणवाचक विशेषण कौन सा है आपको बताना है। ओके, ऑप्शंस है आपके पास में चौगुना, तीन, नया और कुछ, ठीक है। तो हमने गुणवाचक विशेषण में किया था कि जो हमारे पास में काल का, रंग का, दशा का, गुण का और आकार का बोध करवाए तो वो कौन से होते हैं हमारे पास में। जैसे कि नया जो है वो हमारे पास में समय का बोध करवा रहा है, तो गुणवाचक विशेषण में हमारे पास में ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ये नया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण है। ऑप्शंस हमारे पास में दे रखी हैं मात्र, खर्च, निपट और चुपचाप, ठीक है। तो इसमें से हमारे पास में जो विशेषण शब्द है वो क्या है, निपट, ठीक है। नो नो नो, अगर निकट होता तो होना था, मात्र इसमें जो है वो हमारे पास में अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण है, ठीक है, option number A is correct here. Next है हमारे पास में मानव शब्द से विशेषण बनेगा, तो मानव शब्द से जो विशेषण बनेगा वो बनेगा मानवता, option number C is correct here. Next question है, उत्कर्ष का विशेषण होगा, तो उत्कर्ष का जो विशेषण होगा वो होगा उत्कृष्ट, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है यहाँ पर। नेक्स्ट है, आदर शब्द से विशेषण बनेगा, ठीक है, तो आदर से बनेगा आदरणीय, option number C is again correct here. Next question है, संस्कृति का विशेषण है, ठीक है, तो संस्कृति का विशेषण है सांस्कृतिक, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पशु शब्द का विशेषण क्या है, ठीक है, तो पशु शब्द का विशेषण है पाशविक, ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
ओके, सो इस तरीके से हमारे पास में विशेषण और सर्वनाम दो चैप्टर्स जो है वो आज के दिन में हमने कवर किए हैं। आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर आप एक्सरसाइजेस करेंगे इसकी तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा, आपको पता चलता जाएगा कि कहाँ पर आप जो है वो अटक रहे हैं और आप फिर से वीडियो को देख करके उसको आसानी से समझ सकते हैं। Thank you so much for watching the video. Stay tuned, bye bye.